फैजू ने जननत कात मिलकर जननत के डैड़ी को दिया रात के बारा बजे सप्प्राइज हेलो गाइस वेल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल आप सभी के फैजू रात के बारा बजे भी मुझूद थे जननत जुबियर के घर जैसे कर दो कल लो बटाया था कि फैजू जननत के घर पहुचे आया थिंग सोगे वेडमिंटर मैज देखने पहुचे आया इनका बट एक और चीज थी जिसके कारण फैजु पहुचे हैं जननत के घर क्योंकि आज है जनन जुबियर की डैडी का हैपई वहलपाट डे तो जन बेर के घर पे ही थे जाकि कुछ फोटोज आई हैं अपने सीन पर देख पारें किस तरह से जननत फैजु आयान जननत की मैनेजर और जननत की ममी इन सबने मिलकर सप्राइज दिया और कोई भी नहीं था फैजु की अलावा मतलब आलग से कुछ सेलेब्रिटी तरह से धार जो नहीं थे जो गईस यही सब मिलके इन सबने सप्राइज दिया और बहुत ही क्यूट सा सप्राइज था जहां पर जननत की डैडी को फैजु बोलते हुब भी दिखाए दे कि फाइनली अंकल 25 के होगे यानि पच्छी साल के होगे जहां पर जननत की डैडी को बोलो हैपी बड़े कमेंट सेक्सेन में और आज हो सकता है फैजु भी को इस पेशल पूश डाल दे जननत की डैडी को बड़े करते हुए चाहिए स्टोरी पर लगाएं लगाएंगे तो अच्छा तो कंफाब है इसी की साथ जननत तो डालेगी ही लेकिन कुछ मुमेंट आया जहां पर बड़े कि इस साल भी पिछली साल भी पिछली साल तो खत्रुक की लड़ी सेन 12 के सेट पे थे वो लोग तो वहां पे भी सेलिब्रेट किया तो और वहां पर उनका कॉइंसिडेंट पीवा था बिकोस इस बार फैजु ने यहां पर यह लोग लड़का कपड़े पहना और ज जननत के ड्रात का जननत के डैड़ी को सपराइज कि ए बॉए में सेर्ष और ऑफ में सर्फ चáficश हो … पाड़ी बाड़ी हो तो वहां के कुछ आएगा तो हम आपको दिखा देंगों सब चीज़े को देखें लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेट पे हैपी बड़े जरूर से बोले जनल जुबिर की डैड़ी को बोले हैपी बड़े टो यू अंकल